लोग कहते हैं कि ब्रह्मचर्य क्यों? मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ कि ब्रह्मचर्य क्यों नहीं? आप रामायण में देखो, ब्रह्मचर्य ने लक्ष्मण जी को इतनी शक्ति दी कि वो मेघनाद को मार पाए। समझ सकते हो आप कितना शक्तिशाली था मेघनाद। उसको मारने के लिए ब्रह्मचर्य जरूरी था। चौदह साल जो अपनी पत्नी से मिला ना हो, ऐसा व्यक्ति जो चौदह साल सोया ना हो, इसके लिए क्या जरूरी है? ब्रह्मचर्य जरूरी था, भक्ति जरूरी थी। Hanumanji brahmacharya का पालन करते थे, आजीवन ब्रह्मचारी थे। वरदान होने के बावजूद रावण की लंका लगा रखी थी उन्होंने। जब युद्ध हुआ था तो रावण को पटक पटक के मारा था, वरदान के कारण वो बच रहा था, वरना Hanumanji ही उसकी लंका लगा देते, अच्छे से निपटा देते उसे। ब्रह्मचर्य में बहुत ताकत है भाई। जरा सोचो, हमारे आसपास कोई है जिसने ब्रह्मचर्य का पालन किया हो? कोई है? नहीं है ना, इसीलिए तो तुमको पता नहीं है। अब तुम अगर किताबें पढ़ो, हमारे ग्रंथों को पढ़ो, तो तुमको पता चले कि हाँ यार, इतने बलवान लोग हुए थे, मतलब कितनी शक्तियाँ थी उनमें, जो हमारे पूर्वज जो थे उनमें कितनी शक्तियाँ थी, कहाँ से आई हैं? कुछ नियम कुछ संयम फॉलो किए तभी तो आई ना। तो उनकी जड़ है ब्रह्मचर्य, उन नियमों को संयमों को फॉलो करने की जड़ ब्रह्मचर्य है मेरे भाई। इसको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है।